हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 25 मई 2019 और यह हमारी एक क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। Question number first, Bharat rail ने हाल ही में किस बैंक के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है एशियाई विकास बैंक। हाल ही में एशियाई विकास बैंक के साथ मिलकर भारतीय रेल ने एक बैंक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बता दें, एशियाई विकास बैंक ने हाल ही में भारत रेलवे के साथ भारतीय रेलवे ट्रैक के विद्युतीकरण के लिए 750 मिलियन डॉलर के ऋण की घोषणा की है। दोस्तों, इस ऋण राशि से भारत में 3378 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन का विद्युतीकरण किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है एशियाई विकास बैंक की, तो आपको इसके बारे में बता दें, एशियाई विकास बैंक की स्थापना 19 दिसंबर 1966 यानी 1966 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और इसमें मेंबर देश हैं अड़सठ यानी 68 कंट्रीज एसडीबी बैंक की मेंबर कंट्री हैं। आपको बता दें इसके प्रेसिडेंट हैं तेकोहिको ना, नाको। तो ये आपको इतना एशियन विकास बैंक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh हाई कोर्ट ने कितने जजों की नियुक्ति हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है दो। हाल ही में Madhya Pradesh हाई कोर्ट में दो नए जजों की नियुक्ति हुई है। दोस्तों, एस के सेठ जो Madhya Pradesh हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ये 27 मई को जबलपुर के अधिवक्ता विशाल धवट को और ग्वालियर के अधिवक्ता विशाल मिश्रा को हाई कोर्ट जज के रूप में शपथ दिलाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें Madhya Pradesh हाई कोर्ट में जजों की संख्या तिरपन है। वर्तमान में बत्तीस जज कार्यरत हैं। आपको बता दें 21 पद खाली हैं। इन दोनों जन की नियुक्ति के बाद 19 पद रिक्त बचेंगे। दोस्तों, आपको जो दोनों नई नियुक्ति हुई है उनके नाम फिर से बता दें। पहली का नाम है विशाल धवट और दूसरे जो जज हैं उनका नाम है विशाल मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh राज्य विद्युत मंडल पेंशनर्स एसोसिएशन की बैठक का आयोजन कहां किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में हाल ही में Madhya Pradesh राज्य विद्युत मंडल पेंशनर एसोसिएशन की बैठक की जाएगी।
दोस्तों, आपको बता दें, बैठक में पेंशनरों की ज्वलंत समस्याओं को लेकर ज्ञापन तैयार किया जाएगा। साथ ही नवीन प्रादेशिक कार्यकारिणी की बैठक भी आयोजित की जाएगी। अब ये आयोजन भोपाल में किया जा रहा है तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। दोस्तों, Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व आठ सौ चौवन यह भोपाल जिले में ही है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे यानी 1994 में भोपाल में की गई थी। दोस्तों, ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भोपाल में ही स्थित है। आपको बता दें, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही लगाया गया है और प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया है। दोस्तों, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव होने के कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थी। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघा परमार जिन्होंने हाल ही में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है, ये कहाँ की रहने वाली हैं? तो इसका सही ऑप्शन है सीहोर। मेघा परमार सीहोर की रहने वाली हैं। दोस्तों, आपको बता दें, सीहोर जिले की भोजपुर नगर की मेघा परमार, इनकी उम्र 24 वर्ष है और इन्होंने हाल ही में 22 मई को विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। इनके साथ छिंदवाड़ा की भावना डेहरिया भी इस मिशन में शामिल थी। दोस्तों, अब बात आई है सीहोर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सीहोर जिले के बारे में बता दें। सीहोर को प्राचीन में सिद्धपुर नाम से जाना जाता था। दोस्तों, सिद्ध गणेश मंदिर की स्थापना उज्जैन के राजा विक्रमादित्य ने की थी। दोस्तों, सलकनपुर में बीजासन माता मंदिर स्थित है। बुदनी में रेलवे स्लीपर कारखाना बनाया गया है। प्रदेश का पहला खेल आवासीय महाविद्यालय सीहोर में ही बनाया गया है। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, बरलाई जो सीहोर जिले में स्थित है, यह Madhya Pradesh का सबसे बड़ा सहकारी शक्कर कारखाना है। बरना और कोलार परियोजना सीहोर जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको सीहोर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में आयोजित समर कैंप समाप्त हुए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में एक महीने से आयोजित समर कैंप समाप्त हुए हैं। हाल ही में दोस्तों आपको बता दें, खेल और युवा कल्याण विभाग द्वारा जिले में एक माह से ग्रीष्मकालीन प्रशिक्षण शिविर लगाया गया था, जो हाल ही में समाप्त हुआ है। 12 खेलों का प्रशिक्षण किया गया है। दोस्तों, इसमें 4500 खिलाड़ियों ने 12 खेलों में की बारीकियां सीखी हैं। तो आपको इतना इस समर कैंप के बारे में याद रखना है। इसे खेल और युवा कल्याण विभाग द्वारा आयोजित किया गया था।
दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें। दोस्तों, सागर में मध्य प्रदेश की प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, ये सागर में ही स्थित है। पद्माकर समारोह भी सागर में ही मनाया जाता है। प्रथम फॉरेंसिक लैब की स्थापना भी सागर में ही की गई है। दोस्तों, एरण जो सागर में स्थित है, यहाँ पर प्रथम सती का लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है। तो दोस्तों, आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी सागर जिले में ही स्थित है। तो इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्ब्स रिपोर्ट अनुसार 2010 में स्पोर्ट स्पॉन्सर कितने प्रतिशत बढ़ी है? तो इसका सही ऑप्शन है 246 प्रतिशत। हाल ही में आई फोर्ब्स रिपोर्ट अनुसार भारत में 10 साल में स्पोर्ट स्पॉन्सर्स 346 प्रतिशत बढ़ी है। दोस्तों, फोर्ब्स के अनुसार 2008 में देश में स्पोर्ट स्पॉन्सर्स की साइज दो हज़ार एक सौ उनतालीस करोड़ रुपए थी, जो 2018 में 7,408 करोड़ रुपए हो गई है। दोस्तों, इसमें क्रिकेटर्स सबसे आगे हैं, जिनकी ब्रांड 1033 इंडोर्स हैं। दोस्तों, आपको बता दें सबसे ज्यादा एंडोर्समेंट पाने वाले खिलाड़ी कौन से हैं, तो विराट कोहली, एम एस धोनी, सचिन तेंदुलकर और पीवी सिंधु, ये सभी सबसे ज्यादा एंडोर्समेंट प्राप्त करने वाले खिलाड़ी हैं। तो आपको ये याद रखना है, ये जो रिपोर्ट हाल ही में लॉन्च की है यह फोर्ब्स द्वारा जारी की गई है और सिर्फ भारत की स्पोर्ट स्पॉन्सर्स के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के सुल्तान ने ऑक्सफोर्ड की मानद डिग्री लौटाई है? तो इसका सही ऑप्शन है ब्रुनेई। हाल ही में ब्रुनेई के सुल्तान ने ऑक्सफोर्ड की मानद डिग्री लौटाई है। दोस्तों, ब्रुनेई के सुल्तान हस्सानाल बोलेकिया ने 26 साल पहले ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा मानद डिग्री लौटा दी है। दरअसल दोस्तों, ब्रुनेई में विवादित एलजीबीटी विरोधी कानून पर यूनिवर्सिटी द्वारा चिंता जताई जाने के कारण यह कदम यहाँ के सुल्तान द्वारा उठाया गया है। दोस्तों, अब बात आई है ब्रुनेई की, तो आपको मैप में ब्रुनेई के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह ब्रुनेई को दर्शाती है। दोस्तों, ब्रुनेई की राजधानी है बांडर सेरी बेगवान और आपको यहाँ के राष्ट्रपति मैंने बताई है, सुल्तान है हस्सानाल बोलकिया। आपको बता दें ब्रुनेई की करेंसी है ब्रुनेई डॉलर। तो इतना आपको ब्रुनेई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किड्स राइट इंडेक्स 2019 में भारत को कौन सा स्थान हासिल हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है 117वां। हाल ही में आई किड्स राइट इंडेक्स 2019 के अनुसार भारत को 117वां स्थान हासिल हुआ है। दोस्तों, किड्स राइट इंडेक्स में 180 देशों की सूची में भारत 117वें नंबर पर आया है और वहीं पहले स्थान पर आइसलैंड है, दूसरे पर पुर्तगाल है और तीसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड है। दोस्तों, अब ये किड्स राइट इंडेक्स के बारे में आपको बता दें, इस इंडेक्स का उद्देश्य यह पाँच श्रेणियों में होता है। जीवन, बच्चों का जीवन का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, बच्चों का शिक्षा का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार और बच्चों के अधिकारों के लिए उचित माहौल। इन सभी के जरिए यह इंडेक्स या यह रिपोर्ट बनाई जाती है और इसमें भारत 117वें नंबर पर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कॉम्बैट मिशन क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला पायलट बनी है। तो इसका सही ऑप्शन है भावना कंठ। यहाँ पर दोस्तों सेठ नहीं है, यहाँ पर कंठ है। तो आपको बता दें, कॉम्बैट मिशन क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला बनी है भावना कंठ। दोस्तों आपको बता दें, भावना सेठ भारत की ऐसी पहली महिला पायलट बनी है जिन्होंने लड़ाकू विमान में कॉम्बैट मिशन के लिए क्वालिफाई कर लिया है। आपको बता दें, इन्होंने 2017 नवंबर में फाइटर स्क्वाड्रन को ज्वाइन किया है। इतना आपको भावना कंठ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, WHO द्वारा किन देशों को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अल्जीरिया और अर्जेंटीना। हाल ही में WHO द्वारा अल्जीरिया और अर्जेंटीना इन देशों को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है। दोस्तों आपको बता दें, WHO के अनुसार इन दोनों देशों में पिछले कुछ समय से मलेरिया का कोई भी मामला सामने नहीं आया है। मलेरिया एनोफिल्स नामक मादा मच्छर के काटने से फैलता है। दोस्तों 2017 में मलेरिया के कारण चार लाख पैंतीस हजार लोगों की मौत हो गई थी। दोस्तों आपको मलेरिया के बारे में बता दें, मलेरिया के जो लक्षण होते हैं उनके बारे में, तो सर्दी, जुकाम, बुखार, सांस लेने में तकलीफ, असामान्य रक्त बहाव, ये सभी मलेरिया के लक्षण हैं। दोस्तों अब बात आई है डब्ल्यू एच ओ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, डब्ल्यू एच ओ का full form World Health Organization होता है। हिंदी में इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन के नाम से जानते हैं।
दोस्तों WHO की स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी, यानी 7 अप्रैल 1948 में। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और हेड हैं टेड्रोस अधानोम। इतना आपको WHO के बारे में याद रखना है। विदिशा को प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही ऑप्शन है दर्शन। विदिशा को प्राचीन काल में दर्शन के नाम से जाना जाता था। दोस्तों, स्क्रीन पर कुछ और नाम आपको दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी बता दें। चेदी के नाम से खजुराहो को जाना जाता था। वत्स के नाम से, यहाँ पर आपको बता दें, वत्स के नाम से ग्वालियर या बुंदेलखंड क्षेत्र को जाना जाता था। एक और दिख रहा है तुणीकर। तुणीकर को दमोह के नाम से वर्तमान में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh की नई वन नीति की घोषणा कब की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है 2005 में। 2005 में Madhya Pradesh में नई वन नीति की घोषणा की गई थी। आपको एक्यूरेट डेट बता दें तो 4 अप्रैल 2005 को यह वन नीति की घोषणा की गई थी। इसका उद्देश्य पारिस्थितिकीय तंत्र और भूजल संरक्षण के साथ साथ वन्यश्रित समुदायों के लिए जरूरतों की पूर्ति की जा सके और वनों की उत्पादकता में वृद्धि लाई जा सके। आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, वनों का शत प्रतिशत राष्ट्रीयकरण करने वाला देश का पहला राज्य Madhya Pradesh और इसने राष्ट्रीयकरण 1964 यानी 1964 में किया था। तो इतना आपको Madhya Pradesh वन नीति के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। तो आज का क्वेश्चन है, रानी अवंतीबाई का जन्म वर्तमान के किस जिले में हुआ था? तो ये आज का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, have a nice day.